हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं प्रश्नावली सात दशमलव एक का प्रश्न उत्तर। दोस्तों, मैं कुछ उदाहरण को आपके लिए छोड़ दिया हूं, क्योंकि अगर मैं सारा क्वेश्चन को सॉल्व कर दूंगा तो आप प्रैक्टिस क्या कर पाएंगे। तो दोस्तों, मैं प्रश्नावली जितना मैं बताऊंगा क्वेश्चन आंसर उसी से रिलेटेड है आपका उदाहरण। तो आप अगर यहाँ पे समझ जाइएगा तो उदाहरण खुद ब खुद अपने से सॉल्व कर लीजिएगा। और दोस्तों, आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिएगा कि मैं जब प्रश्नावली को सॉल्व करूँगा तो जैसे कि पहला नंबर सवाल का अगर मान के चलिए मैं आंसर बताया, मैं उसका हल करके आपको बताया, तो आप अगर उसको समझ जाते हैं तो आप वीडियो को वहीं पे रोक दीजिए। रोक देने के बाद क्या कीजिए कि आप अपने से उस प्रश्न को हल करने की कोशिश करें। अगर आप वैसे करेंगे तो आप यकीन मानिए आपका जो मैथमेटिक्स का रिवीजन होगा वो रिवीजन करने की ज़रूरी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप अभी से ही उतना मेहनत अगर कर लेते हैं तो आपको आगे आने वाले दिन में तकलीफ नहीं होने वाली है। इसलिए दोस्तों, छापना बहुत बड़ा काम नहीं है, उसे खुद से सॉल्व करना बहुत बड़ी बात है। इसीलिए मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि मैं तो आपको सॉल्व करके पूरा बता दे रहा हूं, ताकि आप कोई भी क्वेश्चन में अगर फंस जाते हैं, आपसे अगर नहीं बन पाता है, बहुत कोशिश करने के बावजूद भी नहीं बन पाता है, तो आप वीडियो को फिर से देखें, फिर से समझें और फिर से अपने से बनाने की कोशिश करें। दोस्तों, अगर आप जितना प्रयास करिएगा उतना ही आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। आपको वैसे करने से आपको कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। इसलिए दोस्तों, आप खुद से प्रयास करें कि मैं उन प्रश्नों को खुद से खुद से सॉल्व कर सकूं। दोस्तों, तो चलिए हम शुरू करते हैं प्रश्नावली सात दशमलव एक का प्रश्न उत्तर। देखिए दोस्तों, मैं फिर से आपको बोलना चाहता हूं कि अगर आप वीडियो को दौड़ा दौड़ा को देखिएगा तो अगर हम वैसा कुछ टॉपिक बोल रहे होंगे बीच में जो आप नहीं सुन सकिएगा तो वैसे में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए दोस्तों देखिए, वीडियो ज़्यादा लंबा तो है नहीं और आपको सीखना है तो आप बारंबार तरीकों से आप शुरू से ही वीडियो को देखना शुरू कीजिए। आप वीडियो को दौड़ाइए नहीं, बल्कि पूरा देखने की कोशिश कीजिए ताकि मैं क्या कहना चाहता हूँ उसे आप समझ पाए। तो देखिए, प्रश्न वन बोल रहा है बिंदुओं के निम्नलिखित युग्मों के बीच की दूरियां ज्ञात कीजिए। दो बिंदु दे दिया है, उसके बीच की दूरी ज्ञात करना है।
तो देखिए सबसे पहले हम एक कार्तीय तल बना लिए। कार्तीय तल में हम दोनों पॉइंट को दर्शाए। अब दोनों पॉइंट का नामकरण दे दिए, एक का ए और एक का बी। अब क्या करेंगे, यहाँ तो वही चीज़ लिख लिया, मान लिया ए, दोनों का जो निर्देशांक दिया हुआ है दोनों को एक में ए और एक में बी मान लिए। अब दोनों के बीच का दूरी निकालना है तो दूरी सूत्र हम तो जानते हैं क्या होता है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब देखिए आप ये दोनों में से किसी को भी एक्स वन और एक्स टू मान सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। तो मैंने इसको एक्स वन और इसको एक्स टू मान लिया, वाई वन वाई टू मान लिया। तो अब देखिए एक्स टू एक्स टू कितना है फोर और एक्स वन टू, तो फोर माइनस टू का whole square plus y two minus y one, तो ये मेरा वाई टू और ये मेरा वाई वन, तो वन माइनस थ्री का होल स्क्वायर हो गया। अब कैलकुलेट कीजिएगा तो यहाँ से चार में दो गया तो दो, दो दो का स्क्वायर जाइएगा तो फोर हो जाएगा, प्लस प्लस अब थ्री में वन जाएगा तो माइनस कितना हो जाएगा माइनस टू, और माइनस टू का स्क्वायर हो जाएगा तो प्लस फोर ही होगा। अब ये दोनों का जोड़िएगा तो अंडर रूट एट हो जाएगा। अंडर रूट एट का जब गुणनखंड कीजिएगा, वर्गमूल निकालिएगा तो आपका हो जाएगा टू अंडर रूट टू, इतना ही आपका आंसर। देखिए कितना इजी है आपका ये दोनों बीच का दूरी निकालने के लिए। तो आपके इसी जैसा सेम क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टू, तो उसको मैं छोड़ देता हूँ, आपको आपको खुद व खुद आपको वह प्रश्न को बनाना है। अगर नहीं बने तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उसे भी सॉल्व कर दूंगा। अब देखिए question number three, question number three में ए बी और माइनस ए और माइनस बी दो निर्देशांक दिया हुआ है। तो उसको देखिए ये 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 दोनों प्लस है तो समझ जाइए कि फर्स्ट है जो हमारा प्रथम चतुर्थांश होगा उसी में वो हमारा बिंदु होगा। अब यहाँ देखिए दोनों में माइनस माइनस है, माइनस माइनस हमारा तो तृतीय चतुर्थांश में होता है, इसीलिए आप यहाँ उसको निरूपित कर दीजिएगा। तो उसी तरह दोनों बिंदु को नाम कर दे दिए, तो यहाँ P और यहाँ Q मान लिए। तो x1 और x2 y1 y2 अगर आप लिख लेते हैं तो आपको यहाँ पुट करने में सबसे आराम होगा। तो देखिए हम यहाँ उसी लिए सबसे पहले हम मान लिए, तो x1 किसी को भी मान सकते हैं, इसको भी इसको, तो आप पर डिपेंड करता है, तो हम इसको मान लिए। तो x1 कितना हो गया a और x2 कितना हो गया माइनस ए, तो यहाँ लिख लिए y1 कितना हो गया b और y2 कितना हो गया माइनस बी। इस तरह अगर आप पुट कर लीजिएगा तो आपको ज़्यादा यहाँ फिगर में देखने की ज़रूरी नहीं पड़ेगा, आप यहीं से पुट कर सकते हैं। तो दूरी का सूत्र प्रयोग किए, आप तो जानते हैं कि क्या होता है दूरी सूत्र, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर होता है। तो उसी तरह देखिए एक्स टू कितना लिए थे, एक्स टू माइनस ये, तो माइनस ये पुट किए, अब माइनस तो माइनस। अब देखिए एक्स वन कितना है तो एक्स वन ये है, तो ये अब देखिए प्लस वाई टू कितना लिए हैं, माइनस बी, तो यहाँ माइनस बी। अब देखिए यहाँ वाई वन कितना है तो माइनस के बाद बी, तो इसी तरह अब दोनों का होल स्क्वायर कर दिए। अब देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यहाँ कितना हो जाएगा, माइनस टू ए हो जाएगा, अब उसका स्क्वायर। अब उसी तरह यहाँ से कितना हो जाएगा, माइनस टू बी का स्क्वायर। अब यहाँ जब स्क्वायर कीजिएगा तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा अपने स्क्वायर करने बाद, तो दो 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 का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा और ए का स्क्वायर कीजिएगा तो ए स्क्वायर। उसी तरह यहाँ भी कीजिएगा तो फोर ए मतलब फोर बी स्क्वायर हो जाएगा। अब क्या कीजिएगा कि यहाँ में से देखिए कौन कॉमन मिल रहा है, तो यहाँ से कॉमन हमारा चार मिल रहा है, तो चार को बाहर निकाल दिए और ये दोनों को अंदर रहने दिए। अब देखिए चार का वर्गमूल कितना होता है, दो, तो दो बाहर निकल आएगा तो दो यहाँ निकल गया। अब अंडर रूट के अंदर कौन कौन सा रह गया, A square plus B square. अब देखिए दूसरा नंबर सवाल बोल रहा है बिंदुओं जीरो जीरो और छत्तीस पंद्रह के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। क्या अब आप अनुच्छेद सात दशमलव दो में दिए दोनों शहरों ए और बी के बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं? तो दोस्तों आपको तो दूरी ज्ञात करना है ये दोनों के बीच का ही, ये दोनों बीच का ही दूरी ज्ञात करना है, लेकिन आपको पीछे अनुच्छेद सात दशमलव दो में दो शहर दिया है ए और बी, जिसका आपको वहां लेके चलते हैं। तो देखिए अनुच्छेद सात दशमलव दो में क्या बोला था, एक शहर बी और अन्य शहर ए से 36 किलोमीटर पूर्व और 15 किलोमीटर उत्तर की ओर है। आप शहर बी की शहर ए से दूरी बिना वास्तविक मापन के किस प्रकार ज्ञात कर सकते हैं? देखिए इसका चित्र यहाँ पे बना हुआ है। तो देखिए एक शहर है बी जो अन्य शहर ए से 36 किलोमीटर पूर्व, देखिए यहाँ एक शहर है ए, इसके पूर्व, पूर्व तो इधर होता है, तो पूर्व की ओर कितना किलोमीटर, 36 किलोमीटर जाने के बाद और 15 किलोमीटर उत्तर की ओर, तो यहाँ जाने के बाद 15 किलोमीटर ऊपर गया उत्तर की ओर, तो यहाँ और यहाँ जो यहाँ जो शहर हो गया मेरा बी और यहाँ शहर हो गया ये, तो ये दोनों के बीच की दूरी ज्ञात करना है कि उसके बीच की दूरी कितना है। तो बस वही जो क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है बस उसी को सॉल्व करके जो आएगा वही आपका दूरी हो जाएगा शहर ए और शहर बी का बीच की दूरी। तो देखिए सबसे पहले हम लिखे, मान लिया दोनों शहरों के निर्देशांक क्रमशः ए जीरो जीरो और बी बी छत्तीस पंद्रह है, तो इनमें से x1 और x2 और y1 y2 मान लेते हैं, तो इसको x1 और इसको x2 वैसा ही y1 y2 मान लिए ताकि हमें उसमें पुट करने में आसानी हो।
तो देखिए दूरी सूत्र के प्रयोग करने से हम दोनों शहरों के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे। तो हम सूत्र तो जानते हैं कि x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो दोनों शहर हमारा कौन कौन हो गया, ए और बी, तो यही दोनों के बीच की दूरी निकालना है। तो देखिए एक्स टू हम उधर माने हैं छत्तीस, तो छत्तीस माइनस एक्स वन माने थे जीरो। अब यहाँ वाई टू मेरा पंद्रह था और वाई वन हमारा जीरो था, तो छत्तीस में जीरो जाएगा तो छत्तीस हो रहेगा, और छत्तीस का जब स्क्वायर कीजिएगा तो बारह सौ छियानवे होगा। उसी तरह से पंद्रह में माइनस जीरो तो पंद्रह ही हो जाएगा, और पंद्रह का स्क्वायर कीजिएगा तो दो सौ पच्चीस होगा। ये दोनों को जोड़ने के बाद पंद्रह सौ इक्कीस होगा। पंद्रह सौ इक्कीस का जब वर्गमूल निकालिएगा तो वो उनचालीस होगा, और ये जो उनचालीस आया यही हमारा शहर ए और बी के बीच के दूरी होगा। तो यही हो जाएगा हमारा आंसर। अब देखिए तीसरा नंबर सवाल बोल रहा है निर्धारित कीजिए कि क्या बिंदु इतना इतना और इतना संरेखी है। मतलब कि संरेखी का मतलब क्या होता है वो जानेंगे पहले। संरेखी का मतलब होता है कि एक सीधा लाइन और उन्हीं में ये तीनों पॉइंट आ जाना चाहिए। जो तीनों बिंदु दिया हुआ है तो वो तीनों एक ही लाइन में आना चाहिए। तो देखिए हम कैसे बनाते हैं। मान लिए यह एक रेखा है, ठीक है, रेखा है, रेखाखंड में आप देखिए तीन पॉइंट होगा, तीन पॉइंट है उसमें। अब देखिए ये हमारा ये हो जाएगा, ये हम बी मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं। अब संरेखी होने के लिए क्या क्या जरूरी है कि जो हमारा ए और सी के बीच के दूरी होगा, ए और सी के बीच के दूरी होगा वो किसके किसके बीच के दूरी होगा, तो ए बी और बी सी के जो दूरी होगा वो दोनों के जोड़ने के बाद जो हमारा आंसर आएगा वो हमारा किसके बराबर होना चाहिए, ए सी के बराबर होना चाहिए। तो देखेंगे सबसे पहले हम ए बी के बीच की दूरी निकालेंगे, बी सी के बीच की दूरी निकालेंगे और ए सी के बीच के दूरी निकालेंगे। तीनों को निकालने के बाद क्या करेंगे, हम ए सी को तुलना करेंगे किसको, तो A B plus B C से। अगर दोनों इक्वल हो जाता है तो हम बोलेंगे कि यह जो दिया हुआ दिया हुआ बिंदु है वो संरेखी है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए मान लिए पॉइंट ए बी सी, ठीक है। अब ए बी का बीच के दूरी निकाले तो उसी तरह फॉर्मूला तो आपको पता है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब आप किसी को भी एक्स वन और वाई वन किसी को भी आप मान सकते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात, आप चाहे तो एक्स वन में एक्स टू को घटा के अगर वैसे भी लिख सकते हैं, जैसे आप लिखते थे ना x two minus x one का होल स्क्वायर, तो आप लिख सकते हैं यहाँ एक्स वन का x one minus x two का होल स्क्वायर वैसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि अगर आपको यहाँ कैलकुलेट करने पर माइनस आ जाता है तो जब आप स्क्वायर कीजिएगा तब भी उतना ही आंसर आएगा जब जितना कि आप x two minus x one कीजिएगा उतना ही आएगा और x one minus x two कीजिएगा तब भी उतना ही आएगा। तो इसीलिए आपको इस क्वेश्चन को हम x one minus x two के रूप में बनाए हैं। लेकिन शर्त क्या है कि अगर आप यहाँ x one minus x two ले रहे हैं तो यहाँ भी आपको y one minus y two लेना पड़ेगा, ना कि यहाँ x one minus x two ले रहे हैं और यहाँ y two minus y one ले रहे हैं, ऐसा नहीं। आगे अगर आप यहाँ y2 मतलब कि x2 पहले ले रहे हैं तो यहाँ भी y2 पहले लेना पड़ेगा। यहाँ x1 x1 minus मतलब कि पहले ले रहे हैं तो यहाँ भी आपको x1 पहले मतलब y1 पहले लेना पड़ेगा। इसी चलते तो देखिए हम यहाँ x1 minus x two लिए हैं, फिर यहाँ y1 minus y two लिए हैं। तो ए बी के बीच की दूरी निकालना है। तो देखिए x1 मेरा इसको मान लिया है और x2 इतना माने है, तो वन माइनस टू का होल स्क्वायर। अब इसी तरह y वाई वन इसको माने है, y2 इसको, तो फाइव माइनस थ्री का होल स्क्वायर। अब इसको जब कैलकुलेट कीजिएगा तो वन आएगा, इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो यहाँ से हमारा फोर आएगा। अब इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो अंडर रूट फाइव आएगा। अब देखते हैं ए बी का तो डिस्टेंस निकल गया, अब निकालेंगे किसका, बी सी का। बी सी का भी उसी तरह उसी तरह निकालेंगे। अब देखिए यहाँ आपको इसलिए वैसे बताए थे x one minus x two की, वैसे भी आप हल कर सकते, ज़रूरी नहीं कि आप रट लीजिए कि नहीं x two minus x one ही होगा, वैसे नहीं, x one minus x two भी होगा, आप जैसे मन है वैसे लिख सकते हैं। तो फिर से हम यहाँ बनाए हैं किस तरह से, तो इसको एक्स टू मान लिया है और इसको एक्स वन ले लिए है, तो उस हिसाब से यहाँ बनाया है। तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, वो फॉर्मूला में फिर इसको पुट किए हैं। तो देखिए एक्स टू हम किसको माने, तो माइनस टू को, तो यहाँ मेरा माइनस टू हो गया, ठीक है। अब माइनस एक्स वन, तो एक्स वन हम इसको माने तो माइनस टू, उसी तरह वाई टू, तो वाई टू मेरा ये हो गया, और माइनस वाई वन तो माइनस वाई वन थ्री हो गया। अब देखिए यहाँ से कैलकुलेट कीजिएगा तो माइनस फोर होगा, यहाँ से कैलकुलेट कीजिएगा तो माइनस फोर्टीन होगा। अब इसका वर्ग कीजिएगा तो हो जाएगा सिक्सटीन, यहाँ इसका वर्ग कीजिएगा तो हो जाएगा एक सौ छियानवे। अब दोनों को जोड़िएगा तो अंडर रूट दो सौ बारह होगा। अब ये हमारा बी सी का निकल गया। अब निकालना क्या है, ए सी का डिस्टेंस। अब ए सी के लिए फिर उसी तरह से आप मान लीजिए इसको एक्स वन एक्स टू और इसको एक्स टू मतलब एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू। अब फिर इसमें पुट किए उसी तरह क्या चाहिए, तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो देखिए यहाँ एक्स टू, तो एक्स टू हम इसको माने हैं और एक्स वन इसको, तो देखिए माइनस टू माइनस वन का whole square plus minus eleven का और माइनस फाइव, क्योंकि फॉर्मूला में माइनस फाइव का होल स्क्वायर। अब इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से सॉल्व करने पर देखिए माइनस थ्री होगा, माइनस थ्री का स्क्वायर कीजिएगा तो नाइन होगा। यहाँ सॉल्व कीजिएगा तो आपका कितना होगा, यहाँ से माइनस सोलह होगा, माइनस सोलह का स्क्वायर कीजिएगा तो हो जाएगा दो सौ छप्पन। अब दोनों को जब जोड़िएगा तो हो जाएगा अंडर रूट दो सौ पैंसठ। अब क्या करना है कि हमें सिद्ध करना है कि देखते हैं कि संरेखी है या नहीं। संरेखी के लिए क्या आपको बोले कि जो बड़ा पूरा है A C A C is equal to क्या करना है, ये दोनों जो ए बी है और बी सी, ये दोनों बीच के दूरी को जोड़ेंगे तो हमारा ए सी के बराबर होना चाहिए। तो फिर वैसे में हम बोलेंगे कि वह संरेखी है। तो देखिए जैसा कि हम देख रहे, देख सकते हैं कि A B plus B C is not equal to A C. देखिए ए बी और बी सी को जोड़ने पर हमारा ए सी के बराबर नहीं आया, ए सी के बराबर नहीं आ रहा है, तो वैसे में हम बोलेंगे इसलिए दिए गए बिंदु संरेखी नहीं है। बस आंसर। अब देखिए फोर नंबर बोल रहा है जांच कीजिए कि क्या बिंदु अतना अतना और इतना एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। अब समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है? समद्विबाहु त्रिभुज होने के लिए हमारा कम से कम दो भुजा आपस में बराबर होना चाहिए, तभी हम वैसे त्रिभुज को बोलेंगे कि वह त्रिभुज समद्विबाहु त्रिभुज है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले दो सभी का डिस्टेंस निकालेंगे। जैसे मान लेंगे कि चलिए हम बना के बताते हैं। जैसे कि एक त्रिभुज बना लिए, ठीक है, एक त्रिभुज बना लिए। अब ए बी सी मान लिए। अब इसमें से या तो फिर ये दोनों बराबर होना चाहिए, ये दोनों बराबर होना चाहिए, या तो फिर ये दोनों बराबर होना चाहिए। दो भुजा जरूरी है कि आपस में बराबर हो, तभी वो उस वैसे त्रिभुज को हम बोलेंगे कि वह त्रिभुज समद्विबाहु त्रिभुज है। तो सबसे पहले सभी का डिस्टेंस निकाल लेते हैं। तो मान लिया ए का निर्देशांक पाँच माइनस दो है और बी का निर्देशांक छः चार है, सी का निर्देशांक सात दो है। अब सबसे पहले ए बी का डिस्टेंस निकालेंगे। ए बी का डिस्टेंस निकालेंगे तो देखिए आपको तो फॉर्मूला पता है, दूरी सूत्र x two minus x one का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। तो उसी तरह इसको एक्स टू और एक्स वन एक्स टू और वाई टू मान लिए, इसको एक्स वन और वाई वन मान लिए। तो अब यहाँ पुट कर देंगे तो वाई टू एक्स टू कितना है तो एक्स टू सिक्स है, एक्स वन कितना है तो फाइव है, पुट कर दिए। यहाँ देखिए वाई टू कितना है तो वाई टू फोर है और वाई वन तो वाई वन माइनस टू है। तो देखिए यहाँ माइनस तो होता ही है, जैसे y two minus y one तो वाई टू तो लिख दिए, फिर माइनस लगता और फिर देखिए वाई वन तो माइनस टू है तो माइनस और फिर उधर माइनस तो दोनों गुना होकर प्लस ही हो जाएगा, इसलिए यहाँ प्लस टू लिख दिए डायरेक्ट। अब देखिए यहाँ से देखिए सिक्स में फाइव जाएगा तो वन आएगा और वन का स्क्वायर करने पर तो वन ही आएगा। अब यहाँ देखिए चार और दो जोड़िएगा तो छः होगा और छः का स्क्वायर छत्तीस होता है, तो दोनों को जोड़ने पर फिर सैंतीस, तो ये हमारा ए बी का डिस्टेंस निकला। अब क्या निकालेंगे बी सी का, तो उसी तरह से इसको हम क्या मान लिए।
एक्स टू और वाई टू, इसको एक्स वन और वाई वन, तो पुट करते हैं तो देखिए सिक्स माइनस सेवन, सिक्स और माइनस सेवन हो जाएगा। अब यहाँ देखिए फोर और माइनस टू, तो यहाँ ऑलरेडी पहले से ही माइनस टू है, तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस टू का होल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से जब कैलकुलेट कीजिएगा तो यहाँ से माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही होगा। अब यहाँ चार दो छः, छः का स्क्वायर तो छत्तीस, दोनों को जोड़ने पर सैंतीस हो जाएगा। अब देखिए एसी का निकाले तो एसी का जब निकाले तो एसी में इसको ऐसो x two Y Y two और इसको एक्स वन वाई वन माने, तो देखिए सात माइनस पाँच होगा, तो देखिए हाँ सात माइनस पाँच हो गया। अब देखिए माइनस टू और माइनस टू तो हो जाएगा, यहाँ माइनस टू से प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा कितना, माइनस टू प्लस टू, तो यहाँ और यहाँ गलती लिखा गया, यहाँ हो जाएगा माइनस टू प्लस टू। अब यहाँ से जब कैलकुलेट होगा तो यहाँ से शून्य हो जाएगा, तो शून्य है। अब यहाँ से दो बचेगा, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा और यहाँ से चार हो गया, चार का वर्गमूल दो होता है। अब देखिए यहाँ में से ए बी और बी सी का जो मान आया, जो डिस्टेंस का आया, वो दोनों बराबर है आपस में। तो जैसा कि हम यहाँ लिखे हैं, जैसा कि हम देख सकते हैं A B is equal to B C, तो दिए गए बिंदु एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। बस यही तो सिद्ध करना था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोलता है, किसी कक्षा में चार मित्र बिंदुओं ए बी सी और डी पर बैठे हुए जैसा कि आकृति सात दशमलव आठ में दर्शाया गया है। देखिए यहाँ पे चित्र में बताया गया है ए बी सी डी चार मित्र हैं जो बैठे हुए हैं। चंपा और चमेली कक्षा के अंदर आती है और कुछ मिनट तक देखने के बाद चंपा चमेली से पूछती है, क्या तुम नहीं सोचती हो कि ए बी सी डी एक वर्ग है? चमेली इससे सहमत नहीं है। दूरी सूत्र का प्रयोग करके बताइए कि इनमें कौन सही है। मतलब कि एक कक्षा में चार मित्र है जो चारों बिंदु चार बिंदु हैं, जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं, तो वहाँ पे वो बैठे हुए हैं। चंपा और चमेली कक्षा के अंदर आते हैं और कुछ मिनट तक ये जो सारे दोस्तों बैठे हुए हैं कुछ बिंदुओं में, तो उन दोनों को देखने के बाद चंपा चमेली से पूछती है कि क्या तुम नहीं सोचती कि ए बी सी डी जो है वो एक वर्ग है? तो चमेली इससे सहमत नहीं है। तो हमें क्या करना है कि इसे सभी का दूरी ज्ञात कर लेना है। अगर सभी का दूरी समान होता है तो हम बोलेंगे कि वो एक वर्ग है। और किसका कथन सही है? तो वह चंपा का सही है। और अगर वह वर्ग नहीं होता है तो हम कहेंगे कि मतलब चमेली की कथन सही है। तो चलिए सबसे पहले हम इसका निर्देशांक खोजते हैं। तो देखिए यह पॉइंट यहाँ है ए, तो इसका निर्देशांक क्या होगा सो देखिए। तो सबसे पहले x खोजेंगे तो x हमारा यहाँ है, तो x का डिस्टेंस कितना है थ्री और यहाँ से y का डिस्टेंस कितना है फोर, तो इसका क्या हो जाएगा थ्री और फोर इसका निर्देशांक हो जाएगा। उसी तरह b का देखिए तो b का कहाँ आया है, कहाँ आया ये सिक्स में, तो सिक्स इसका हो जाएगा और इधर देखिए तो इधर कितना है सेवन, तो इसका हो जाएगा सिक्स कॉमा सेवन। अब उसी तरह डी का देखिए, डी का यहाँ कितना पर है तो सिक्स पर ही है और सिक्स और इधर कितना है वन पर, तो यहाँ इसका निर्देशांक हो जाएगा सिक्स कॉमा वन। उसी तरह यहाँ पे देखिए सी में, बिंदु सी में कहाँ आया है तो दस मतलब नौ में आया है, नौ में तो इधर से आपका हो जाएगा नौ एक्स में और वाई कितना है फोर, तो इसका हो जाएगा नौ कॉमा फोर। तो देखिए वही हम लिखे हैं, बिंदु ए के निर्देशांक तीन कोमा चार है और बी का निर्देशांक छः कोमा सात है, सी का छः कोमा एक है और डी का नौ कोमा चार है। सबसे पहले हम ए बी के बीच के दूरी निकालेंगे। तो देखिए इसको एक्स टू और इसको वाई टू और इसको एक्स वन और वाई वन मान के इससे हम डिस्टेंस फॉर्मूला से लगा के मतलब कि दूरी सूत्र लगाकर उसे हम निकालते हैं उसका दूरी। तो देखिए एक्स टू में सिक्स है और एक्स वन हम माने हैं थ्री, तो उसको लिख दिए। उसी तरह वाई टू में सेवन माने हैं और वाई वन में फोर माने हैं। अब इसको हल कीजिएगा तो छः में तीन जाएगा तो तीन बचेगा और तीन का स्क्वायर कीजिएगा तो नौ होगा। उसी तरह सात में चार जाएगा तो तीन बचेगा और तीन का स्क्वायर कीजिएगा तो नौ बचेगा। दोनों को जोड़ने पर अट्ठारह आएगा। ये हमारा हो गया किसका, ए बी का डिस्टेंस। अब निकालेंगे बी सी का डिस्टेंस। तो उसी तरह से इसको x2 और इसको x1 मतलब कि y2 मान लेते हैं और इसको x1 और y1 मान लेते हैं। इससे हम डिस्टेंस फार्मूला मतलब कि दूरी सूत्र लगाकर इससे हम दूरी ज्ञात कर लेते हैं। तो देखिए x2 में पुट किए छः और x1 nine और यहाँ देखिए y2 में सात और y1 में चार। अब यहाँ से कीजिएगा तो माइनस थ्री होगा, माइनस थ्री का स्क्वायर तो नौ होगा। यहाँ से जब घटाइएगा तो तीन हो जाएगा और तीन का स्क्वायर कीजिएगा तो नौ होगा। दोनों को जोड़ने पर देखिए अठारह आ जा रहा है। अब उसी तरह सी डी को जब सॉल्व कीजिएगा तो सी डी में भी आपका अठारह आएगा। ए डी को जब सॉल्व कीजिएगा तो ए डी के बीच का दूरी जो आएगा वो भी अठारह ही आएगा। अब वर्ग होने के लिए सभी भुजा बराबर होना तो ज़रूरी है, साथ ही साथ उसके जो विकर्ण होते हैं वो भी आपस में बराबर होना ज़रूरी है। तो देखिए ए सी, ए सी उसका विकर्ण है तो ए सी का डिस्टेंस निकाले, उस ए सी का जो दूरी निकाले, बस उसी तरीका से तो उसका दूरी कितना आया, छः आया। उसी तरह से बी डी उसका विकर्ण है तो बी डी का जब दूरी निकाले तो उसका छः आया। मतलब कि इस हिसाब से देखिए हम लिखे हैं, जैसा कि हम देख सकते हैं A B is equal to B C is equal to C D is equal to A D और ए बी सी के विकर्ण A C is equal to B C, मतलब कि सभी भुजाएं आपस में बराबर हैं, साथ ही साथ उनके विकर्ण भी आपस में बराबर है, इसलिए बोलेंगे कि ए बी सी डी एक वर्ग है। और चंपा तो पहले ही बोली थी कि ए बी सी डी देखने में क्या लग रहा है, वर्ग देखने में लग रहा है, इसलिए चंपा का कथन सही है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोलता है, निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बनने वाले चतुर्भुज का प्रकार यदि कोई है तो बताइए तथा अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। मतलब कि ये जो चार बिंदुएं दे रखा है इसको सॉल्व करना है और सॉल्व करने के बाद आप देखेंगे कि उनके बीच क्या रिलेशन बैठ रहा है, वो किस प्रकार का चतुर्भुज है। मैं दोस्तों सिर्फ पहला नंबर का सॉल्व कर दूंगा, मतलब कि सॉल्व तो मैं चारों तीनों का ही कर दिया हूं, लेकिन मैं बताने जा रहा हूं सिर्फ फर्स्ट का। बाकी आपसे अगर ये दोनों नहीं बनता है तो आप वीडियो को रोककर समझ सकते हैं और देखकर उतार सकते हैं, फिर अपने से कोशिश कीजिए। लेकिन अभी सिर्फ एक ही बनाएंगे, उससे रिलेटेड है दोनों, उसी जैसा बनेगा, सिर्फ आपको पता करना है कि वो किस तरह का चतुर्भुज बन रहा है, बाकी सब सेम रहेगा। तो चलिए हम पहला नंबर को सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें पॉइंट क्या क्या दे रखा है, minus one, minus two, one zero, minus one two और माइनस थ्री जीरो। तो देखिए मान लिए सभी का बिंदुओं का नाम दे दिए ए बी सी डी। एक बार ए बी के साथ निकालेंगे दूरी, उसके बाद बी सी के साथ, फिर सी डी, उसके बाद ए डी, उसके बाद फिर उनके विकर्ण भी निकाल सकते हैं। निकालना जरूरी ही समझिए, क्योंकि जब तक ना विकर्ण निकालिएगा तब तक फिर और कोई संबंध नहीं पता चलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम ए बी का डिस्टेंस निकालते हैं। तो देखिए आपको बार बार मैंने इसको दूरी सूत्र का प्रयोग करके दूरी निकालने के लिए आपको बताया, तो आप एक बार वीडियो को रोक के अपने खुद से इसको बनाने की प्रैक्टिस कीजिए। बस उसी तरह से अगर आपसे नहीं बनता है तो वीडियो को फिर देखें, मैं बताने नहीं जा रहा हूँ, सिर्फ आपको प्रोसेस बता दे रहा हूँ कि ऐसे कीजिएगा तो वैसे होगा। तो देखिए सबसे पहले ए बी का डिस्टेंस निकालिएगा, उसी जैसा जैसे पहले आप निकाल चुके हैं, तो वैसे निकालिएगा तो ए बी निकल जाएगा। फिर बी सी को निकालना है, उसी तरह से क्या करना है तो सी डी का भी निकाल लेना है, ए डी का निकाल लेना है, फिर उनके विकर्ण जो दो है ए सी और बी डी उनके बीच के भी दूरी निकाल लेना है। फिर देखिएगा कि क्या A B, B C, C D और ए डी के जो दूरी है आपस में बराबर है या नहीं, आपस में बराबर है तो उनके विकर्ण बराबर है या नहीं। तो देखिए इस प्रश्न में पहला में सभी चीज़ आपस में बराबर है, तो इसलिए इसको कहेंगे, हम कह सकते हैं कि यह एक वर्ग है। इसी तरह से आप जो दो और क्वेश्चन है उसे अपने से सॉल्व करके आप अपने से आंसर दे सकते हैं। सिर्फ मैं क्वेश्चन का आंसर आपको दिखा दे रहा हूँ, आप वीडियो रोक के जब आपसे नहीं बने तो आप देख के उतार लीजिएगा। तो देखिए सेकंड नंबर में उसी तरह ए बी का निकालिएगा, बी सी का निकालिएगा, सी डी का निकालिएगा, ए डी का निकालिएगा, उसके दोनों विकर्ण का दूरी निकालिएगा। जब उसके बीच के दूरी निकाल लीजिएगा तो आपको कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं मिलेगा और साथ ही साथ उसके विकर्ण भी एक दूसरे से बराबर नहीं रहेगा। तो इसलिए हम कहेंगे कि यह चतुर्भुजे नहीं है, क्योंकि कोई भुजा तो कम से कम साथ देना चाहिए। अब उसी तरह तीसरा नंबर में क्या करना है, A B, B C, C D, A D इसी तरह निकाल लेना है। आप देखेंगे क्या कि जैसा कि हम देख सकते हैं चतुर्भुज की विपरीत भुजाएं बराबर है। देखिए जो ए बी है सो सी डी के बराबर है और जो बी सी है वो ए डी के बराबर है। तो वैसे में हम बोलेंगे कि विपरीत भुजाएं बराबर है और जो उनके विकर्ण है और विकर्ण भी आपस में बराबर नहीं है। तो हम लिखेंगे कि इसलिए हम कह सकते हैं कि यह एक समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, जो एक दूसरे से समांतर होता है उन दोनों का वैल्यू दोनों हमेशा सेम होता है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो इतना इतना से समदूरस्थ है। मतलब कि एक रेखाखंड है, मान के चलिए दो बिंदु से बने हुए एक रेखाखंड है। अब उसके बीच में एक ऐसा बिंदु है जो हमारा जो ये दोनों से एक रेखाखंड बनेगा उसे क्या कर रहा है, वो समदूरस्थ कर रहा है, मतलब समान दूरी में उसे विभाजित कर रहा है। और जो बिंदु होगा वो कहाँ है, तो एक्स अक्ष पर वो मतलब कि स्थित है। तो चलिए हम उसको कैसे बनाएंगे उसे हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ दो बिंदु ले लिए, ठीक है, बिंदु का नाम लिख लिए ए और बी। अब इसका तो हमें निर्देशांक पता था। अब क्या बोल रहा था क्वेश्चन में कि ये जो हमारा दो बिंदु है वो दो बिंदुओं को जो हमारा एक बिंदु आ जाएगा जो एक्स एक्सिस पर जो वो स्थित होगा वो क्या कर रहा है, ए बी के जो डिस्टेंस होगा उसे क्या कर रहा है, बराबर बराबर भागों में उसे विभाजित कर जा रहा है। तो उसी को हम बोलेंगे समदूरस्थ। समदूरस्थ मतलब समान दूरी में स्थित होना। तो देखिए आपको क्या बोला है, वह बिंदु कहाँ पे स्थित है, तो एक्स अक्ष पर। तो जब हम उसका लिखेंगे निर्देशांक तो आपको पता है कि एक्स अक्ष पर जब भी बनता है तो एक्स का वैल्यू होता है और वाई का क्या हो जाता है, सदैव जीरो हो जाता है। क्योंकि देखिए यह एक्स अक्ष, एक्स अक्ष है और ये हमारा वाई अक्ष है। अब देखिए आपका यहीं पे मान के चलिए जो बिंदु है वो यहीं पे आपका स्थित है। तो आपको पता है कि जब भी एक्स अक्ष मतलब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में हिंदी में हम बोलते हैं उसको एक्स अक्ष और वाई अक्ष में कहीं भी आपको जब वह बिंदु बनेगा तो सिंपल से देखिए यहाँ जब एक्स अक्ष में बनेगा तो यहाँ लिखिएगा एक्स जीरो, और अगर वाई में बनता है तो यहाँ क्या बोलिएगा तो जीरो कोमा वाई। तो ऐसे आप तो पढ़ चुके हैं कि ऐसा उसको निरूपित करते हैं। इसी चलते हम एक बिंदु सी मान लिए हैं जो हमारे कहाँ बन रहा है तो एक्स अक्ष पर बन रहा है, तो इसीलिए उसका जो निर्देशांक लिखेंगे तो क्या लिखेंगे एक्स कोमा जीरो। तो वही चीज़ हमको ज्ञात करना है, जो हमारा ये समदूरस्थ कर रहा है ये दोनों बिंदुओं को, तो जो इसका निर्देशांक होगा वो क्या होगा। तो इसको मान लिए हैं अभी एक्स कोमा जीरो। तो चलिए हम इसको हल करके इसका निर्देशांक पता करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लिखे हैं, हम हम जानते हैं कि एक्स अक्ष पर स्थित कोई भी बिंदु एक्स जीरो के रूप का होता है, ये तो आपको पता है और मैं अभी आपको बताया। और देखिए अतः मान लिया कि बिंदु सी एक्स कोमा जीरो बिंदुओं ए और बी से समदूरस्थ है। इतना बात तो आपको क्वेश्चन में ही बता दिया गया था। तो जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ से यहाँ, चूंकि आप जान रहे हैं कि जो हमारा सी है वो हमें क्या कर रहा है, तो ए बी को समान दूरी में उसको बांट रहा है। तो देखिए क्या हो जाएगा, ए सी का जो डिस्टेंस होगा वही होगा आपका कहाँ से, बी सी या सी बी से, दोनों बराबर है। तो यहाँ का जो, यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस होगा वही यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस होगा। तो आपको क्या पता चल रहा है कि ए सी बराबर है क्या चीज़, सी बी या बी सी जो बोलिए, तो आपस में ये दोनों बराबर है उसके बीच की दूरी। तो उसी लिए हम यहाँ लिखे, देखिए चूँकि इसलिए A C is equal to C B, ये तो आपको पता चल गया। अब क्या कीजिएगा, सबसे पहले ए सी का डिस्टेंस निकालिएगा, उसी हिसाब से आपको बी सी का डिस्टेंस निकालिएगा। अब वहां से देखिए आप एक में x तो मान चुके हैं, अब यहाँ से आपको कैलकुलेट करने पर आपका x का मान निकल जाएगा और जो x का मान निकलेगा उसी को यहाँ पुट कीजिएगा, तो उस हिसाब से आपका यहाँ c का निर्देशांक पता चल जाएगा। तो देखिए उसी तरह से सबसे पहले क्या कीजिए कि इसको x2 और इसको x1 मान लिए, इसको y2 और इसको y1 मान लिए। तो देखिए पुट कर दिए। अब फॉर्मूला तो आपको पता है दूरी सूत्र, तो x2 two minus x one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर, बस उसी तरह अब जिसको जिसको हम x2 और x1 माने उसी हिसाब से पुट कर दिए दोनों तरफ। अब यहाँ भी क्या मान लिए, तो इसको x2 और इसको x1, उसी तरह इसको y वाई टू और इसको y one, तो उसी हिसाब से यहाँ भी पुट कर दिए। अब क्या कीजिएगा, देखिए यहाँ क्या आपको नजर आ रहा है, देखिए a माइनस बी का होल स्क्वायर आपको नजर आ रहा है, उसी हिसाब से यहाँ भी देखिए a माइनस बी का होल स्क्वायर आ रहा है, इसी तरह यहाँ a प्लस बी का होल स्क्वायर आ रहा है। तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे, आपको मालूम होगा कि a माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, तो a square minus two a b plus b square होता है। तो देखिए ए स्क्वायर के में जगह में हमारे ए क्या है, टू है, तो टू का स्क्वायर तो कितना हो जाएगा फोर। अब फिर आगे क्या होता है, माइनस टू ए बी, तो माइनस टू टू हो जाएगा और यहाँ टू है, ए के जगह में टू है ना, तो टू टू जा कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और बी में मेरा कितना है एक्स, तो इस तरह लिख दिए। आप इसको लंबा तरीका से आप फार्मूला के जैसा पुट कर दीजिएगा। अब वैसा अगर हम पूरा डिटेल से आपको बताते जाए तो मेरा वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसी चलते मैं कहीं कहीं शॉर्ट तरीकों से बता दिया हूँ, जिसके चलते आपको ज़्यादा लंबा वीडियो देखना ना पड़े। तो उसी तरह आप यहाँ फार्मूला में पुट कीजिएगा इसको तो इतना आ जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ माइनस फाइव घटेगा तो माइनस फाइव ही रहेगा, माइनस फाइव का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। उसी हिसाब से यहाँ भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर में तोड़िएगा तो यहाँ से यहाँ तक उसका हो जाएगा। अब यहाँ में देखिए माइनस नाइन है तो माइनस नाइन का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। अब क्या कीजिएगा, दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिएगा, मतलब वर्ग कर दीजिएगा। तो जब स्क्वायर कीजिएगा तो स्क्वायर और रूट आपस में कट जाता है। या तो फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं कि इधर जो स्क्वायर मतलब इधर अंडर रूट है और इधर भी अंडर रूट है तो दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन बेहतर होता है कि आप यहाँ लिख दीजिए कि दोनों तरफ वर्ग करने पर। तो देखिए जब इसको स्क्वायर कीजिएगा पूरा का तो स्क्वायर और वर्ग तो कट जाएगा। उसी तरह जब स्क्वायर स्क्वायर कीजिएगा और रूट तो आपस में दोनों कट जाएंगे। तो मेरा क्या बचेगा, सिर्फ जो हमारे यहाँ है वही हमारे यहाँ बचेगा, जो हमारे यहाँ है वही हमारे यहाँ बचेगा। अब क्या कीजिएगा, सबसे पहले देखिएगा कि कौन-कौन जुट रहा है और कौन-कौन कट रहा है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या किए कि x का टर्म जितना है यहाँ और यहाँ, तो सभी x के टर्म को एक तरफ ले लाए और बाकी जो संख्या है तो सभी को एक साइड। तो देखिए सभी को यहाँ माइनस फोर एक्स था, माइनस फोर एक्स था, तो देखिए माइनस फोर एक्स यहाँ रहने दिए। अब एक्स स्क्वायर, अब इसको घात के अनुसार सजाए तो एक्स स्क्वायर को पहले लिखे, उसके बाद देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर है तो इधर आएगा तो माइनस में, तो यहाँ देखिए माइनस एक्स स्क्वायर और यहाँ माइनस फोर एक्स था इसीलिए माइनस फोर एक्स। अब यहाँ देखिए प्लस फोर एक्स था तो इधर आएगा तो माइनस फोर एक्स हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इक्यासी है और चार है तो देखिए चार और इक्यासी तो यहीं रह जाएगा प्लस में ही। अब देखिए यहाँ से चार जब उधर जाएगा तो माइनस चार चल जाएगा, उसी तरह पच्चीस उधर जाएगा तो माइनस पच्चीस हो जाएगा। अब इसको जब देखिए यहाँ प्लस माइनस था तो ये दोनों कट गया आपस में। अब यहाँ चार और चार माइनस प्लस में था तो कट गया। अब यहाँ से ये दोनों जोड़िएगा तो माइनस आठ एक्स होगा, इसको इसको जब कैलकुलेट कीजिएगा तो छप्पन आएगा। अब यहाँ से क्या कीजिएगा कि आठ को इधर ले आइएगा तो इधर गुना में तो इधर इधर में आएगा तो क्या, क्या में बदल जाएगा, भागा में। अब देखिए यहाँ से काटिएगा तो सात आ जाएगा और यहाँ माइनस एक्स ही रहेगा। अब माइनस को उधर भेज दीजिएगा तो इधर हो जाएगा माइनस सेवन, तो यही हो गया हमारा एक्स का मान। अब वही लिखे हैं, अतः वह बिंदु से माइनस सेवन जीरो है जो बिंदुओं अतना और इतना से समदूरस्थ है। आपको वही ना ज्ञात करना था। आपको यहाँ आप वह पॉइंट का निर्देशांक तो अपने से मान लिए थे, क्या मान लिए थे, एक्स कोमा जीरो, क्योंकि एक्स ये कहाँ बन रहा था तो एक्स एक्सिस में बन रहा था। इसी चलते आप यहाँ से सॉल्यूशन किए तो उससे आपका एक्स का मान निकला, तो एक्स आप उसके जगह में पुट कर दिए तो वो हम आपका क्या हो गया, तो जो दोनों को समदूरस्थ कर रहा था तो उसका निर्देशांक निकल गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट, y का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु इतना इतना के बीच की दूरी कितना दिया हुआ है, दस मात्रक दिया हुआ। मतलब कि यहाँ पे देखिए एक में जो निर्देशांक है वहाँ दोनों जगह संख्या ना दे करके एक जगह आपका y दे दिया है और शर्त क्या बोल दिया है कि जो PQ का जो दूरी होगा वो कितना दे रखा है, तो दस दिया है। तो देखिए आप कैसे y का मान ज्ञात कीजिएगा। तो चलिए हम हल करते हैं। तो देखिए दो पॉइंट दिया था, इतना और इतना, कि बीच की दूरी कितना दिया था, तो दस मात्रक दिया हुआ था। अब क्या करेंगे, तो आपको क्या दे रखा है, मान के चलिए दो, दो बिंदु आपका P और Q है, तो इसके बीच की दूरी आपको कितना दिया है, तो दस मात्रक दिया हुआ है। तो वही तो आपका PQ के डिस्टेंस ही तो दिया है, तो दूरी सूत्र फिर लगाएंगे इसमें, PQ is equal to क्या होगा, तो देखिए आप इसको x1 मान, एक्स, एक्स टू मान लीजिए और इसको x1 मान लीजिए, ठीक है। तो उसी तरह इसको y2 और इसको y1, तो फॉर्मूला में पुट कर दीजिए किसमें, तो y two x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। उसी तरह आप यहाँ पुट कीजिएगा तो देखिए आपका पी क्यू, जो पी क्यू को इस, इस हिसाब से आप क्या निकालते थे, तो डिस्टेंस निकालते थे, उन दोनों को दूरी निकालते थे। तो आपको दूरी दे रखा है, मतलब पी क्यू का मान यहाँ दे रखा है, और इधर जब सॉल्व कीजिएगा और यहाँ से जब y आएगा तो इधर मतलब इधर उधर करने से आपका y का मान निकल जाएगा। तो देखिए y मतलब कि PQ के डिस्टेंस कितना था, दस मात्रक तो दिया हुआ था। अब उसको जब सॉल्व किए तो आपका इस तरह से आएगा। तो देखिए चौंसठ आ गया और यहाँ से इतना आ गया। इधर जो काम हुआ है ये सारा चीज़ आपका फॉर्मूला से हुआ है। देखिए यहाँ पुट कीजिएगा तो यहाँ ये मेरा ये हो जाएगा और ये हमारा बी हो जाएगा, तो ये माइनस बी का होल स्क्वायर है, तो वही वहाँ टूटा हुआ है। अब देखिए यहाँ अंडर रूट है, अब अंडर रूट को जब इधर भेज दीजिएगा तो इधर स्क्वायर बन जाएगा, तो इधर दस का स्क्वायर हो गया। अब यहाँ से कितना बच गया, जो यहाँ इतना था वही चीज़ यहाँ लिख दिया। अब यहाँ देखिए गुना हुआ माइनस तीन और माइनस दो तो कितना हो गया, प्लस छः, और वाई था इसलिए वाई, बाकी सब तो वही चीज़ है। अब देखिए सौ दस का स्क्वायर कितना होता है, सौ होता है। अब यहाँ से देखिए चौंसठ और नौ को जोड़िएगा तो तिहत्तर होगा, सिक्स वाई और वाई स्क्वायर हो गया। अब क्या करना है, तो वाई वाई वाला टर्म को एक साइड रखेंगे और उसको उधर भेज दीजिएगा। तो देखिए तिहत्तर को जब उधर भेजिएगा तो देखिए सौ माइनस तिहत्तर हो जाएगा, माइनस में आ जाएगा तिहत्तर। अब यहाँ से जब सॉल्व किए तो कितना आ गया, सत्ताईस आ गया। अब देखिए सत्ताईस को फिर बराबर के इधर ले आए तो मेरा इधर प्लस था तो इधर माइनस में आ गया। अब आपने नाइन्थ क्लास से ही पढ़ रहे हैं गुणनखंड निकालने वाला विधि, तो इसको गुणनखंड कर दीजिए। तो गुणनखंड करने पर गुणनखंड कीजिएगा तो इतना आएगा। इतना करने के बाद आप कॉमन निकाल दीजिए, तो कॉमन तो निकालना आप जानते हैं। कॉमन निकालिएगा तो एक बार तो अंदर वाला एक साथ, उसके बाद बाहर वाला एक साथ, अब उसके बराबर जीरो होगा। तो आप तो पता है कि इसके बराबर भी जीरो है और इसके बराबर भी जीरो है, तो उसी हिसाब से किए y plus nine is equal to zero, तो y बराबर, तो यह प्लस में नाइन था तो उधर चल जाएगा तो माइनस में नाइन आ गया। उसी हिसाब से y minus three is equal to zero, तो y is equal to plus three. तो हमें तो यहाँ से y का मान दो दो निकल गया, एक माइनस नाइन आया और एक प्लस नाइन आया। क्योंकि देखिए आपका ये तो नहीं बोला है क्वेश्चन में कि एक्स एक्सिस में, मतलब कि ये तो नहीं बोला है कि आपका जो धनात्मक की ओर बन रहा है कि ऋणात्मक की ओर बन रहा है, तो आपका इधर भी कोई डायग्राम बन सकता है, इधर भी बन सकता है, इधर भी बन सकता है, इधर भी बन सकता है, कोई भी चतुर्थांश भी बन सकता है। इसी चलते आपका दो दो आंसर आया, तो यही आपका आंसर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, यदि Q बिंदु P और R से समदूरस्थ है तो X के मान ज्ञात कीजिए, दूरियां क्यू आर और पी आर भी ज्ञात कीजिए। देखिए वही चीज आपको जैसे हम किसमें सॉल्व कर चुके हैं सेवन नंबर सवाल में, तो P और R एक दो बिंदु है, तो दोनों बिंदु को जो मिलाने वाला है तो उसे उससे एक रेखाखंड बनेगा और उस रेखाखंड को Q बीच में आने पर उसे क्या कर रहा है, समदूरस्थ कर रहा है, मतलब समान दूरी में उसको विभाजित कर दे रहा है। तो इन सभी से रिलेशन जब आप कीजिएगा तो वहां से आपका क्या निकलेगा, x का मान निकलेगा, और x का मान तो निकल जाएगा। उसके बाद क्या शर्त बताया है कि क्या निकालना है, क्यू आर और पी आर का भी डिस्टेंस निकालना है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए P और आर तो आपको दिया हुआ है दो बिंदु, अब उसको जो सम मतलब कि दो बराबर भागों में जिसे बांट रहा है वो बिंदु क्या है, Q है, जिसका निर्देशांक दिया हुआ है, सभी का निर्देशांक दिया हुआ है। तो तो वही हम यहाँ लिखे हैं, चूंकि बिंदु Q बिंदुओं P और R से समदूरस्थ है, तो समदूरस्थ है मतलब समान दूरी में है, तो वही हम बोलेंगे कि जितना दूरी आपका यहाँ होगा उतना ही दूरी आपका यहाँ होगा। तो P Q is equal to कितना हो जाएगा, क्यू आर। तो वही चीज़ यहाँ लिखे हैं, P Q is equal to Q R. तो पी क्यू यहाँ के यहाँ का डिस्टेंस निकाल दिए और यहाँ का यहाँ का डिस्टेंस निकाल दिए। तो आपको तो कितना बार बताए हैं पीछे से लेकर कि डिस्टेंस कैसे निकाला जाता है, दूरी कैसे निकाला जाता है, तो उसी हिसाब से आप यहाँ सॉल्व कर लीजिएगा। अब दोनों तरफ वर्ग इसलिए किए थे क्योंकि अंडर रूट दोनों तरफ है, तो अंडर रूट को जब स्क्वायर से जब कीजिएगा तो दोनों अंडर रूट और स्क्वायर दोनों आपस में कट जाता है, तो उस हिसाब से आप सॉल्व कीजिएगा। थोड़ा बहुत उधर उधर करने से आपका x square is equal to कितना आएगा, सोलह। तो x का मान निकालना है तो x is equal to square इधर था तो उधर जाएगा तो अंडर रूट हो जाएगा, तो अंडर रूट हो गया तो कितना हो गया सोलह, तो सोलह का वर्गमूल कितना होता है फोर। और फोर जो वर्गमूल निकलता है तो वो प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो जाता है, क्योंकि देखिए माइनस फोर का जब स्क्वायर कीजिएगा तब भी सोलह आएगा और प्लस फोर का भी कीजिए तब भी आपका सोलह ही आएगा।
आपको तो क्वेश्चन में बोला था कि x का मान निकालने के बाद आपको क्या क्या का डिस्टेंस निकालना है, तो क्यू आर और पी आर की दूरी निकालना है। तो सबसे पहले यहाँ तो प्लस माइनस दोनों का वैल्यू होगा, तो हम सबसे पहले प्लस फोर का वैल्यू निकालेंगे, उससे आप क्यू आर का डिस्टेंस निकालिएगा। तो बस उसी तरह फॉर्मूला में पुट कीजिए और जहाँ x आएगा तो x के जगह में कितना पुट कीजिएगा, तो प्लस चार पुट कीजिएगा, बाकी सॉल्व कर लीजिएगा तो आ जाएगा आपका अंडर रूट इकतालीस। उसी हिसाब से जब आप x is equal to minus four लीजिएगा तब उसी हिसाब से सेम बनेगा, बस x के जगह हम कितना बैठाइएगा तो माइनस चार बैठाइएगा। तो उसी तरह से आप सॉल्यूशन कीजिएगा तो आपका आ जाएगा अंडर रूट इकतालीस। अब क्या कीजिएगा, ये तो आपका P मतलब क्यू आर का डिस्टेंस हो गया। अब निकालना है आपको क्या, पी आर का डिस्टेंस। तो देखिए x is equal to कितना मान लिए, तो चार लेके चल रहे, तो उसी हिसाब से आप जब डिस्टेंस निकालिएगा तो वहाँ तो x, क्योंकि एक जगह तो x तो दिया हुआ था, तो x के जगह में आप क्या निकालिए मतलब रखिएगा तो चार, क्योंकि आप तो पहले निकाल चुके हैं, तो चार प्लस चार रखिएगा। तो उस हिसाब से आप सॉल्व कीजिएगा तो एक में आ जाएगा अंडर रूट बरासी। अब जब आप x is equal to कितना ले रहे हैं, माइनस चार ले रहे हैं, तो उसी हिसाब से आप सॉल्व कीजिएगा, लेकिन x के जगह हम कितना रखिएगा तो माइनस चार, तो उस हिसाब से सॉल्व कीजिएगा तो आपका आ जाएगा अंडर रूट एक सौ बासठ, और एक सौ बासठ का जब वर्गमूल निकालिएगा तो होता है नौ अंडर रूट दो। अब देखिए आपका जो क्यू आर निकाले थे तो दोनों में आपका सेम ही आंसर आया था, इसीलिए एक ही बार आप आंसर लिखिएगा। तो देखिए यहाँ लिखे अतः Q R is equal to plus four और पी आर का डिस्टेंस तो दो गो निकला था और दोनों में अलग अलग, देखिए एक में अंडर रूट बरासी और एक में नौ रूट दो, तो वही आपका दोनों आंसर हो जाएगा, बस यही तो है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दस क्या बोल रहा है, एक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु इतना, बिंदुओं इतना और इतना से समदूरस्थ है। बस देखिए फिर वही चीज आया, समदूरस्थ, मतलब कि जो ये दोनों बिंदु है उसे जो ये बिंदु आ जाता है उसके बीच में, तो क्या कर रहा है, ये दोनों के बीच के दूरी मतलब के समान दूरी में यह स्थित हो जाता है वो दोनों बिंदुओं के बीच में। तो क्या उस हिसाब से लिखिएगा, चलिए हम बना के बताते हैं। तो देखिए वो बिंदु जो दो दिया हुआ था तो उसे हम ए और बी लिख दिए, और जो उस दोनों को समदूरस्थ कर रहा है वो क्या है हमारा बिंदु P। तो उसमें हम x और y, क्योंकि हम जान रहे हैं कि जब हम यहाँ से दूरी निकालेंगे, जैसे AP, आप तो जान गए कि AP और BP दोनों आपस में बराबर होंगे क्योंकि एक ये क्या है समदूरस्थ है। इसी चलते जब यहाँ देखिए x और y है तो जब भी इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो आपका x का भी मान आएगा और y का भी मान आएगा। तो देखिए आपको क्या बताना है, मान नहीं बताना है दोनों का, आपको बताना है इसमें कि x और y में आपस में क्या संबंध है। तो देखिए सबसे पहले हम मान लिए कि P बिंदु A और B से समदूरस्थ है, यहाँ तक तो आप जान जाएंगे क्योंकि आपका क्वेश्चन में है। हमें AP is equal to BP दिया गया है क्योंकि ये समदूरस्थ है तो आपस में ये दोनों बराबर होंगे। तो देखिए अंडर रूट का प्रॉब्लम ना आवे, इसी चलते मैं पहले ही स्क्वायर में ही छोड़ दिया। आप बोलिएगा कि यहाँ स्क्वायर कैसे आए, तो देखिए पाइथागोरस जब आप प्रमेय लगाते थे तो बड़ा भुजा का स्क्वायर लगाते थे। बड़ा भुजा का स्क्वायर इज इक्वल टू छोटा भुजा का स्क्वायर, दोनों दोनों जो भुजा होते थे उन दोनों का भुजा का स्क्वायर का योग के बराबर होता था, तो उन लोग को भी स्क्वायर करते थे और इसको भी स्क्वायर करते थे। अब देखिए जब डायरेक्ट एपी सिर्फ निकालते थे तो इसी के चलते जब इधर स्क्वायर वाला जब उधर चल जाता था उसी चलते उधर अंडर रूट आ जाता था। तो अंडर रूट का झमेला क्यों ले, इसी चलते हम उसको स्क्वायर में ही छोड़ दिए। तो इस हिसाब से स्क्वायर में कीजिएगा तो आपका अंडर रूट कहीं नहीं आएगा। तो देखिए यहाँ जब भी हम यहाँ निकालेंगे तो आप इसको क्या मान लीजिए, x two y two x one y one. तो देखिए उसी हिसाब से आप तो फॉर्मूला पता है क्या होता है, तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, बस उसी में आप यहाँ पुट कर दीजिए। अब इसमें यहाँ जब कीजिएगा, देखिए यहाँ क्या फॉर्मूला आ रहा है, देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ रहा है, तो इसको जब तोड़िएगा तो इतना आएगा। उसके बाद यहाँ भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ रहा है तो उसको तोड़िएगा तो आपका इतना आएगा। उसके बाद x प्लस थ्री का होल स्क्वायर, तो इसको जब तोड़िएगा तो आपको इतना आएगा। इसके बाद देखिए ए माइनस बी यहाँ भी आ रहा है तो इसको देखिए वाई माइनस फोर का होल स्क्वायर कीजिएगा तो आपका क्या आएगा, यहाँ से यहाँ तक आएगा। उसके बाद आप यहाँ से देखिएगा कि कौन कौन संख्या, देखिए नौ और छत्तीस दोनों को जोड़े तो कितना हो गया पैंतालीस। अब देखिए और कोई जुड़ने वाला है क्या, यहाँ नहीं जुड़ने वाला है, तो बाकी सबको यहाँ लिख दिए। उसके बाद यहाँ भी देखिए जुड़ने वाला कौन कौन है, तो सोलह और नौ, तो उसको जोड़े तो पच्चीस, बाकी सब वही चीज़ उतार दिए। अब क्या करना है कि एक तरफ आप x वाला ले आइए और एक तरफ मतलब कि सभी को एक ही जगह ले आइए, x तरफ मतलब x और y को एक तरफ ले लाइए और जो संख्या है उसको एक तरफ छोड़ दीजिए। तो देखिए इधर जो चीज़ दिया हुआ था उसको यहाँ तक लिख लिए, ठीक है। उसके बाद इधर जो देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर है, इधर प्लस में तो इधर आएगा तो माइनस में हो गया, छः एक्स इधर प्लस में था तो इधर आया तो माइनस में, वाई स्क्वायर इधर प्लस में था इधर आया तो माइनस में, उसके बाद माइनस एट वाई था तो इधर आया तो प्लस एट वाई, उसके बाद बराबर तो इधर पच्चीस था तो पच्चीस रहने दिए। अब इधर वाला को उधर भेजे तो इधर प्लस में पैंतालीस था तो इधर आया माइनस में पैंतालीस हो गया। अब देखिए यहाँ देखिएगा कि कौन कौन कट रहा है, तो देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर है सो प्लस में है और यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस में है, तो दोनों आपस में कट गया। अब यहाँ वाई स्क्वायर प्लस में था, यहाँ वाई स्क्वायर माइनस में था, ये दोनों भी कट गया। अब देखिए यहाँ माइनस छः एक्स बच गया, यहाँ से माइनस बारह वाई बच गया, यहाँ से माइनस छः एक्स बचा और यहाँ से प्लस आठ वाई मिला। तो देखिए ये दोनों आपस में ये मतलब सिक्स एक्स और यहाँ सिक्स एक्स और दोनों माइनस में है तो दोनों आपस में जुड़ेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस बारह एक्स। अब यहाँ देखिए बारह वाई और यहाँ आठ वाई, तो प्लस माइनस माइनस होगा मतलब घटेगा ही। अब देखिए क्या होगा कि बारह में आठ जाएगा तो कितना बचेगा चार, तो बड़ा का साइन कितना था माइनस, इसलिए माइनस चार वाई हो गया बराबर यहाँ से माइनस बीस। अब देखिए ये दोनों को बराबर के उधर ले आए और इसको क्या किए, बराबर के इधर ले लाए। तो जब भी एक दूसरे की ओर ट्रांसफ़र होते हैं, जैसे इधर से इधर लेगेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा और इधर वाला को इधर लाएंगे तो उसका भी साइन चेंज हो जाएगा। तो देखिए यहाँ माइनस था, यहाँ माइनस था, तो बराबर के उधर ले गए तो प्लस प्लस हो गया। इसमें माइनस था तो इसको इधर लाए तब हो गया प्लस में बीस। अब क्या करना है कि ये जो बीस है उसको बराबर के इधर ले लाए तो हो गया मेरा इतना। अब देखिए यहाँ में से कॉमन क्या निकल रहा है, तो यहाँ से हमारा सभी में चार कॉमन आ रहा है, तो चार कॉमन निकाल दिए, बाकी यहाँ जो बचा सो लिखे, उसके बाद जीरो। अब चार को उधर भेज दिए तो जब भी जीरो जीरो के बटा कुछ भी संख्या तो कितना देगा, जीरो ही होगा। तो देखिए यहाँ से जो एक्स वाई का रिलेशन मिलता है सो यही मिला। क्या मिला, तो three x plus y minus five is equal to zero, बस यही है हमारा आंसर। तो दोस्तों इस तरह से आपका एक्स मतलब exercise 7.1 ख़त्म हो गया। अब दोस्तों मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा, आपको समझ में आया या नहीं आया, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। अगर आपको कोई भी टॉपिक में समझ में नहीं आया होगा या उसमें कुछ परेशानियां आ रही है तो आप कमेंट करके मुझे बताएं ताकि मैं आपकी परेशानी को दूर कर सकूं। और दोस्तों अंत में मैं फिर से बोलना चाहता हूं कि अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और अगर अभी तक आप मेरे वीडियो मतलब कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ आप तुरंत सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबा ले ताकि हमारा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आता रहे और आप ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में।